So after completing playlist on Vray, Enscape, SketchUp, Lumion, ETABS and Photoshop, now it's time to learn Blender. Yes, ये 2023 का हमारा टारगेट है जो हमें बहुत डिटेल में कवर अप करना है और आपको भी सिखाना है। तो यहाँ पर आपको डाउनलोड कैसे करना है और बेसिक इंटरफेस इन सबसे मैं दोस्ती डिटेल में करवा दूंगा आज के इसी वीडियो में। सो yes, मेरा नाम है Anukool कुमार। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो पसंद हो तो लाइक जरूर करना और उसके साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाना ताकि भी जो लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट है वो आपको मिलते रहे। यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले blender.org इस website पर चले जाना है। ऑफिशियल website है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। 100% फ्री सॉफ्टवेयर है। मैं यहाँ पर 3.4.1 वर्जन यूज कर रहा हूँ, कॉल्ड अब तक का लेटेस्ट यानी जनवरी 2023 का लेटेस्ट है। आप यहाँ पर डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लोगे। बिटवीन कोई भी प्रॉब्लम आती है आप यहाँ पर WhatsApp ग्रुप मेरा ज्वाइन कर सकते हैं। उस ग्रुप के अंदर कोई भी हम डिस्कशन रहते हैं, सारे मिलकर करते हैं। लाइक कोई भी आंसर आपको नहीं पता है वो आप ऐसा पूछ सकते हो उसके अंदर, और भी काफी सारे इंस्ट्रक्टर्स हैं उसमें जो आपको हेल्प करेंगे। बिटवीन यहाँ पर रिक्वायरमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। सिस्टम रिक्वायरमेंट मिनिमम क्या होना चाहिए, ऑफिशियली यहाँ पर गिवन है eight G B minimum RAM with full HD display and most important called graphic card minimum two GB का तो होना ही चाहिए। साथ ही साथ रिकमेंडेड कौन सा होता है तो यहाँ पर थर्टी टू जीबी रैम, अगर आपके पास एट जीबी है तो भी आप सीख सकते हो, नो इशू। बट बेस्ट और बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स अगर आपको करने हैं तो minimum thirty two GB RAM and उसके साथ साथ ग्राफिक कार्ड एट जीबी का होना चाहिए। जो मेजर ग्राफिक कार्ड के ब्रांड्स है called Nvidia, AMD, Intel, so ये सारे सपोर्ट करते हैं। ऑल्दो आप मैकबुक पर भी आप इजीली इसको काम कर सकते हैं, मैक ओएस में भी काम कर सकते हैं। सो, यहाँ पर बढ़ते हैं ब्लेंडर के इंटरफेस पर, लेकिन उससे पहले क्या क्या फीचर्स हैं उसको डिस्कशन कर लेते हैं। सो, ये एक फ्री सॉफ्टवेयर है as I told you, and यहाँ पर रेंडरिंग करना आसान है, मॉडलिंग करना सबसे बड़ी बात, मॉडलिंग के लिए और सॉफ्टवेयर में काफी झंझट है, काफी सारे प्रॉब्लम है, बट जब आप आगे देखोगे ना, मैं आपके लिए बहुत आसान कर दूंगा इस ब्लेंडर सॉफ्टवेयर को। स्टार्टिंग में लगेगा कि यार ये बहुत मुश्किल सा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। आप स्कल्पटिंग भी कर सकते हो, यहाँ पर ह्यूमन मॉडलिंग भी कर सकते हो, ठीक है, वीएफएक्स लाइक बूम, फायर, ये वो सब कुछ आप कर सकते हो। बहुत वाइड ऑप्शन है यहाँ पर, मतलब अर्निंग के सोर्सेज बहुत ज्यादा है अगर आप डिटेल में सीख जाते हो। चलिए यहाँ पर मूव करते हैं यहाँ पर ब्लेंडर के इंटरफेस में। तो यहाँ पर ब्लेंडर का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। सिंपल आप जनरल पे क्लिक कर देना, इंटरफेस कुछ इस तरीके का है, भयंकर डरावना सा, बट डरने की कोई जरूरत नहीं है।
जैसे जैसे आप आगे वीडियोस को देखते जाओगे सब कुछ क्लियर होते जाएगा। सो, यहाँ पर पहले मैं बेसिक यूआई को क्लियर करवा देता हूँ। यहाँ पर ये जो आप एक बॉक्स देख रहे हो ये हमारा ऑब्जेक्ट है एंड उसके साथ ये जो है आपका एक कैमरा है एंड यहाँ पर जो आप देख रहे हो ये है एक lamp. So most of the time यानी 95% टाइम आपको अपना स्पेंड करना है तो इस व्यू पोर्ट में, जिसको थ्री डी व्यू पोर्ट बोलते हैं, बिटवीन यहाँ पर आपको एक छोटा सा रेंडर करके दिखाता हूँ। सिंपल है, रेंडर पे क्लिक करोगे, रेंडर इमेज पे क्लिक कर दोगे, जिसका शॉर्टकट F12 भी है। तो आपको नोटबुक कॉपी जो भी है वो जरूर रख लेना। काफी सारे शॉर्टकट्स मैं आपको बताऊंगा, शॉर्टकट से ही आपका काम आसान होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस कैमरे की वजह से, ये कुछ ऐसा कैमरा है ना, इसकी वजह से जो व्यू है आप यहाँ पर इस तरीके से देख रहे हो। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे, मैंने बताया ना, डिटेल में आप सीखते जाओगे, जो जो रिक्वायरमेंट होगा वो हम सीखेंगे। मैं आपका टाइम बिल्कुल भी नहीं वेस्ट करना चाहता हूं कि ये पैनल का क्या यूज है, इसका क्या यूज है। टाइम के अकॉर्डिंग आप सब जान जाओगे। बिटवीन यहाँ पर आपको अगर वीडियो पसंद आ रही है तो यार लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब, और साथ ही साथ एक शेयर तो बनता है तो शेयर भी जरूर करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये जो हमारा अभी रेंडर आया था, कॉल्ड मैं F12 press करके दिखाता हूँ। सो यहाँ पर इस इमेज से आपको कुछ चीजें लाइक प्रीवियस एक्सपीरियंस अगर है तो ज्यादा बेटर है। कॉल्ड आपको लाइटिंग का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, शेडो का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर ब्लेंडर अच्छे से यूज कर पाएंगे। और अगर नहीं भी है, बहुत बेसिक नॉलेज है तो भी चलेगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आ, बात करते हैं इन टूल्स के बारे में जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ये पैनल है कॉल्ड मूव कमांड। जब मैं मूव को क्लिक करता हूं तो आप यहाँ पर ऐसा सेलेक्ट करके अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करके इसको ऐसा मूव कर सकते हो, ठीक है। अब आप इसको जब मूव करते हो तो इसका पता नहीं चलता कि ये मूव कहाँ हो रहा है। लाइक ये देखो, अभी मैंने ऊपर किया तो ये देखो किस हाइट पर ये अप एंड डाउन हो गया। बिटवीन यहाँ पर कुछ एक्सेस भी गिवन है, आप इसके थ्रू भी कर सकते हो। बट पर्सनली मैं क्या यूज करता हूँ तो आप अपने कीबोर्ड पे G simple one time press करोगे और अब आप ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फिर आप जी को प्रेस करना, आपका ऑब्जेक्ट इस तरीके से मूव हो रहा होगा। मैंने कोई भी माउस का बटन होल्ड नहीं किया है, सिंपली मैंने जी प्रेस किया है और आप इस तरीके का देख पा रहे हो। अब यहाँ पर आप रख भी सकते हो कहीं पर भी, but again problem is same, between ये कहां पर जा रहा है कुछ आइडिया नहीं लग रहा है। सो, आप यहाँ पर जी प्रेस करोगे जिससे आपका मूव ऑन हो जाएगा। एंड आफ्टर दैट यहाँ पर आप ये जो एक्सेस दिख रहा है जेड वाई एक्स, तो आप वो बटन प्रेस करोगे। ऑल्दो नीचे भी आपको यहाँ पर commands लिखे हुए आ रहे हैं, देख सकते हो एक्स वाई जेड है ना, ऐसा लिखा हुआ है नीचे देखो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जिस भी एक्सिस में इस बॉक्स को यूज करना है वो यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। कॉल्ड अगर मैंने वाई प्रेस किया तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये रेड में लॉक हो गया है। अगर मैं यहाँ पर एक्स प्रेस करता हूँ, सॉरी वाई प्रेस करता हूँ तो आप इस एक्सिस में देख पाते हैं। जेड प्रेस करता हूँ तो आप यहाँ पर अप एंड डाउन होता हुआ देख पा रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर ये एक बेस्ट तरीका है जो आपको यूज करने में काफी ज्यादा हेल्प करेगा। commands लिखते जाना गाइस, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर मान लो इसकी पोजीशंस को अलाइन करना है वापस से जहां था ये, क्योंकि अगर मैं इस बॉक्स को सेलेक्ट करता हूं तो आप इसके लोकेशंस को राइट साइड में देख पाते हो, ठीक है। और यही पैनल है हमारा प्रॉपर्टी पैनल, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं ऑल्ट जी प्रेस कर देता हूं तो आप देख सकते हो जो हमारा लोकेशन है ये वापस से रीसेट हो गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने क्या बताया आपको, सिंपली ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट रखना है, जी बटन प्रेस करना है ताकि आपका यहाँ पर एक्टिवेट हो जाए move tool, and after that जिस भी एक्सिस में करना है, मान लो Z, तो मैंने सिंपली Z प्रेस किया और ये आप कर पा रहे हैं। अगर आप नहीं करना चाहते, कमांड को कैंसिल करना चाहते हो तो आप एस्केप कर सकते हो। अगर आपको डायमेंशन के साथ जाना है तो भी आप कर सकते हो, वापस से Z then Z and उसके बाद जो भी जितना मीटर अप करना है, लाइक मेरे को 2 करना है तो मैंने सिंपली 2 और हिट किया एंटर, तो बुम आप देख सकते हो यहाँ पर प्रॉपर्टी पैनल में ये 2 मीटर लिखा हुआ आ चुका है। अब यहाँ पर आगे और भी टूल्स हैं लाइक रोटेशन एंड स्केल, उसके बारे में भी जान लेते हैं। यहाँ पर आपके पास दोनों ऑप्शंस हैं, रोटेशन एंड स्केल, बट यहाँ पर आप अगर शिफ्ट और स्पेस बार प्रेस करते हो तो आपके पास ये एक राइट क्लिक में ही ओपन हो जाएंगे ये सारे ऑप्शन, जहां से आप इनको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे रोटेशन, इसके लिए मैं अगर आर प्रेस करता तो भी एक्टिवेट हो जाता। एस बटन से ये स्केल होगा, ठीक है। कोई भी कमांड से एग्जिट होना है, सिंपल एस्केप बटन प्रेस कर देना और बूम आप इससे बाहर आ जाएंगे। बिटवीन यहाँ पर आपको रोटेशन भी दिखा देता हूँ, कंसेप्ट सेम है, आर मैंने प्रेस किया, आप इसको रोटेट करता हुआ देख पा रहे हैं। अगर आप माउस का मिडिल बटन एक बार क्लिक कर देते हो तो ये एक्सिस को लॉक कर देता है। ये देखो, दिख रहा है आपको? लाइक अगर मैंने माउस बटन को होल्ड रखा तो यहाँ पर अगर मैं रेड एक्सिस, ये आप प्रैक्टिकल करके देखोगे तभी समझ में आ पाएगा। ये देखो, अगर मैं यहाँ पर रेड एक्सिस पर हूं ना तो ये उसी के अलोंग दिखाएगा। अगर मैं ग्रीन पर हूं तो ये देखो मैं ग्रीन के अलोंग यहाँ पर कर पा रहा हूं, मतलब ग्रीन वाले एक्सिस के थ्रू। जेड पर हूं तो देखो जो मेरा बॉक्स है वो जेड पर रोटेट हो रहा है, ठीक है। सो अगेन यहाँ पर सबसे बेटर वही है, आप एक्स वाई जेड बटन को प्रेस करिए और वहां पर वो चीजें लॉक हो जाती हैं। सो या यहाँ पर मैं आपके सामने इसको ऐसा रोटेट किया अलोंग वाई। अब यहाँ पर बात करते हैं स्केल के बारे में, तो स्केल के अंदर सेम वही है, आप यहाँ पर जितना चाहे बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो। अगर आप किसी एक्सिस में करना चाहते हो तो वापस से अगर मैं सिंपली एक्सप्रेस करूंगा तो ये एक्स के अलोंग सिर्फ मेरा हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर इसके साथ थोड़ा बहुत प्ले करना सीख गए होंगे या फिर सीख रहे होंगे। बिटवीन प्रैक्टिस जरूरी है और नोट्स बनाने जरूरी है। बात करते हैं ऑर्बिट कैसे करते हैं इसमें, तो यहाँ पर जो आपका माउस का मिडिल बटन है आप इसको होल्ड रखना, ठीक है। मिडिल क्लिक को मैंने होल्ड रखा है और आप इसको ऑर्बिट कर पाएंगे। तरीका एक और है, माउस का जो राइट बटन है वो आप इस गिम्बल के पास लेकर आना, देन आप यहां से भी ऑर्बिट कर सकते हो। सिंपल है, ये जो सर्कल दिख रहा है आपका कर्सर इसी में होना चाहिए, तब आप यहाँ पर से भी ऑर्बिट कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि माउस का मिडिल बटन से ही करो।
अब बात करते हैं यहाँ पर आ, कुछ स्केलिंग एंड इंटरफेस के बारे में, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप एडिट में जाना, प्रेफरेंसेस में जाना एंड आफ्टर that interface में जाओगे तो यहाँ पर एक बहुत कमाल का ऑप्शन है कॉल्ड स्केल, जो आप अपने स्क्रीन को ऐसा बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, जो कि बहुत ज्यादा अच्छा है। बिटवीन यहाँ पर आ, मैं इसको अभी के लिए ट्वेंटी रख रहा हूँ, ऑल दो वीडियो इसी में रिकॉर्ड कर रहा हूं मैं, अदरवाइज ये आपको दिखेगा नहीं, मतलब इतना छोटा भी हो जाता है, देखो है ना, दिखेगा ही नहीं। तो अभी यहाँ पर मैं ट्वेंटी रख रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर जा, कर सकते हो। ये मेरा एक फेवरेट इंटरफेस है ना, कॉल्ड ये ऑप्शन जो यहाँ पर गिवन है और सॉफ्टवेयर में भी होना चाहिए। बिटवीन यहाँ पर आगे एक और ऑप्शन है कॉल्ड की मैप। आप अगर इसमें आते हैं तो आप आ, काफी यूजर्स की हैबिट होती है लेफ्ट और राइट में चेंज करना, लाइक जो भी सिलेक्शंस होती है ना वो। अभी यहाँ पर देखो मैं लेफ्ट बटन से सिलेक्शन करता हूँ, बट अगर आप इसको राइट से करना चाहते हो तो मैं अभी क्लिक कर रहा हूँ तो नहीं होगा, बट अगर मैं यहाँ पर राइट बटन क्लिक करता हूँ तो मेरा ये इंटरफेस यहाँ पर आप सेलेक्ट होता है वो देख पा रहे हो, है ना, लाइक that. But मैं यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए लेफ्ट ही रख रहा हूँ। एंड उसके साथ साथ यहाँ पर इस की मैप के अंदर आ, कुछ और भी commands है जो हम टाइम के अकॉर्डिंग अपना करते रहेंगे। आप यहाँ पर सारे शॉर्टकट्स को भी देख पाएंगे, आप इसको इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। ये सारे शॉर्टकट्स वगैरह कर देता है, बट अभी इसकी जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। मूव करते हैं आगे अपने टॉपिक पे कॉल्ड कैसे पेन करना है। आपने ऑर्बिट करना सीख लिया, ठीक है। अभी पेन कैसे करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, काफी सिंपल है। शिफ्ट बटन होल्ड करके रखेंगे, मिडिल माउस बटन को भी होल्ड करके रखोगे और यहाँ पर आप ड्रैग कर पाओगे इस तरीके से, ठीक है, पेन कर पाओगे। एक और तरीका है ऑन स्क्रीन, यहाँ पर माउस का जो लेफ्ट बटन है उसको होल्ड करके रखना, तब आप यहाँ पर कर पाएंगे कुछ इस तरीके से पेन। बात करते हैं जूम इन और जूम आउट की, तो स्क्रॉल व्हील से आप यहाँ पर जूम इन और जूम आउट कर पाएंगे। और अगर आपको बहुत थोड़ा बहुत प्रिसाइज वे में करना है तो कंट्रोल बटन होल्ड करना और माउस के बटन को होल्ड करना, ठीक है, माउस के मिडिल बटन को होल्ड करना, तो भी आप यहाँ पर काफी प्रिसाइज वे में कर पाएंगे। बात करते हैं यहाँ पर, अगर देखो यहाँ पर टोटल तीन ऑब्जेक्ट है, वन, टू और थ्री, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर मैं ये कहूँ कि मैं बहुत ज्यादा दूर आ चुका हूँ कुछ इस तरीके से, या बहुत बड़ा बड़ा इंडस्ट्री का ऐसा आपने कुछ बनाया है इंटरफेस में, तो अगर मैं आपसे बोलूं कि मुझे डायरेक्टली यहाँ पर जंप करना है, इसी ऑब्जेक्ट पर फोकस करना है, तो क्या करना है, दो तरीके हैं। अगेन आप यहाँ पर बैकटिक बटन जो होता है कीबोर्ड में वो यूज कर सकते हो। बैकटिक ये वाला बटन होता है, ठीक है गाइस। सो इस बटन को अगर मैं प्रेस करूंगा तो आ, मेरा जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, ठीक है ना, बैकटिक बोलते हैं इसको। यहाँ पर ये अगेन शॉर्टकट्स दिखा रहा है जिसके बारे में अभी हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो यहाँ पर क्या है, बैकटिक के अंदर आपके पास एक ऑप्शन है कॉल्ड व्यू सेलेक्टेड, जैसे आप क्लिक करते हो आप डायरेक्टली वहीं पर जंप कर जाओगे, ठीक है ना। एंड इसके साथ साथ आपके पास एक और ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है, बैकटिक एक्टिवेट करूंगा, नंबर थ्री अगर मैं प्रेस करता हूं तो भी यहाँ पर मैं जंप कर जाता हूं। लेकिन ये जब मैं बैकटिक ओपन करूंगा और मैं थ्री प्रेस करूंगा तभी पॉसिबल है, ठीक है ना। अब यहाँ पर चलो हम आगे बढ़ते हैं, कॉल्ड, अब मान लो एक और मैंने तरीका बताना है, तो वो क्या है, मान लो कि मैं इस लैंप को जूम इन करना चाहता हूँ, फोकस करना चाहता हूँ, तो जो हमारा फुल स्टॉप का बटन होता है ना, उसको एक बार प्रेस करना, आप जंप कर जाओगे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैं शिफ्ट डी से इसका एक और कॉपी बना लेता हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है। और एक और कॉपी बना लेते हैं, लाइक यहाँ पर देखो बहुत दूर हूँ, अगर मेरे को ये वाले पर जूम करना है या इस पर जूम करना है, सिंपली मेरे को फुल स्टॉप पे एक बार क्लिक करना है, बुम आप यहाँ पर हो गए। अगर डिलीट करना है तो आप दोनों को सेलेक्ट कीजिए और डिलीट हो जाएंगे, है ना। तो काफी आसान इंटरफेस है, बस आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी इनिशियल टाइम पे। बिटवीन या यहाँ पर आ जाते हैं अगले पॉइंट पर, कॉल्ड कैसे आप अपने एक्सेस को अलाइन कर सकते हो। तो यस uh, मतलब कैसे व्यू कर सकते हो इंटरफेस को। तो यहाँ पर उसके लिए मैं क्या करने जा रहा हूँ, ये एक ऑब्जेक्ट है हमारा, यहाँ पर शिफ्ट डी प्रेस करके मैं इसका एक और डुप्लीकेट कर दिया, एंड आफ्टर इसका एक साइज है ना, इसको छोटा कर देते हैं, ठीक है। इसका रीजन अभी आपको समझ में आ जाएगा, so you won't have to be worry about it. And या अब देखो यहाँ पर मैं इस इंटरफेस को समझा रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए आपको इस इंटरफेस के एक्सेस को भी समझना जरूरी है। अगर मैं कीबोर्ड में वन प्रेस करता हूं तो मैं फ्रंट व्यू पर आ जाता हूं। मेरी बात को ध्यान से सुनिए, ये देखिए यहाँ पर इस एक्सेस को भी, ठीक है, मैं फ्रंट व्यू पे आ जाता हूं। एंड उसके बाद अगर मैं यहाँ पर चाहता हूं दूसरी साइड से व्यू करना, क्योंकि देखो अभी ये फ्रंट है ये वाला, अगर मैं चाहता हूं कि नहीं मैं इस साइड से चाहता हूं देखना, कॉल्ड बैक साइड, तो उसके लिए क्या करना है, कंट्रोल बटन होल्ड करके रखना और मैं वन प्रेस करूंगा, ठीक है। अब ये देखो ये बैक साइड एक्टिवेट हो गया है यहाँ पर, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको याद रखेंगे। और उसके साथ साथ अब क्या है, अगर आपको राइट और लेफ्ट साइड पे देखना है तो कंट्रोल थ्री करूंगा तो आप यहाँ पर लेफ्ट साइड देख पाओगे, लेकिन अगर मैं नॉर्मली थ्री प्रेस करता हूं तो आप राइट साइड देख पाओगे, है ना। काफी कमाल का और आसान का। बिटवीन टॉप और बॉटम के लिए क्या शॉर्टकट्स हैं, तो अगर मैं सेवन करता हूं तो मैं टॉप व्यू पर आ जाता हूं, है ना, ऐसा। और यहाँ पर भी वही है पेन करने का तरीका, आप शिफ्ट और मिडिल बटन को क्लिक करोगे। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि आपको बॉटम जाना है, मतलब नीचे साइड से देखना है, तो क्या करना है आपको, सिंपल है, कंट्रोल एंड सेवन पे प्रेस करोगे तो आप बैक साइड पे आ जाओगे। commands मैंने बता दिए वन थ्री सेवन, ठीक है। वन थ्री सेवन से क्या होगा, वन से फ्रंट, थ्री से साइड, सेवन से टॉप व्यू, और अगर साथ में आप वन के साथ कंट्रोल भी प्रेस कर देते हो, मतलब कंट्रोल वन करते हो, तो आप बैक साइड देखोगे, कंट्रोल थ्री से आप लेफ्ट साइड, कंट्रोल सेवन से आप बॉटम साइड पे। अब यहाँ पर एक और ऑप्शन होता है कॉल्ड पर्सपेक्टिव एंड ऑर्थोग्राफिक। अगर आप कीबोर्ड पे फाइव प्रेस करोगे तो ये देखो ये पर्सपेक्टिव है, और अगर मैं यहाँ पर वापस से फाइव प्रेस करता हूँ तो ये ऑर्थोग्राफिक व्यू है, ठीक है। तो ये आपको बेसिक सा कंसेप्ट है जो समझ में आ गया होगा। बिटवीन यहाँ पर हम आ जाते हैं वापस अपने इंटरफेस के पर, तो उसके लिए बस यहाँ पर मैंने रोटेट किया। अब आप इन सब चीजों को एक और तरीके से कर सकते हो। व्यू मेन्यू के अंदर आप व्यू पोर्ट में जाओगे तो यहाँ पर भी वही सारे ऑप्शंस विजुअल हैं जो मैंने अभी आपको बताया। कंट्रोल नंबर सेवन से आप बॉटम पर जाओगे, है ना। ये आप नोट आउट जरूर कर लेना और इसका प्रैक्टिस जरूर कर लेना। पॉइंट करते हैं यहाँ पर, ये है आपका प्रॉपर्टी पैनल। प्रॉपर्टी पैनल को हम धीरे धीरे कवर अप करेंगे, as per requirement cover up करेंगे। जो भी आप ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करते हो उसका ये इंटरफेस दिखाता है। उसके बाद यहाँ पर रेंडर प्रॉपर्टीज हैं। सो, मैंने बताया ना टाइम वेस्ट नहीं करना है हमें, जैसे जैसे यूज आएगा वैसे वैसे हम आगे करते रहेंगे। उसके साथ अब आगे चलते हैं कॉल्ड आउटलाइनर। ये जो आप देख रहे हो छोटा सा पैनल अपर राइट कॉर्नर पे, तो ये है आपका आउटलाइनर। तो आउटलाइनर में यहाँ पर आपको करके दिखाता हूँ, जैसे एक कमांड बताया था ना शिफ्ट डी, लेकिन ये तभी काम करेगा जब आप कोई ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट रखोगे। तो मैंने शिफ्ट डी किया, आपका एक ऑब्जेक्ट इसने कॉपी किया। मेरी बात को ध्यान से समझिए। जैसे मैंने यहाँ पर डाला और या फिर ये देखो 003 है ना, अभी शिफ्ट डी करूंगा तो 004 आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी कॉपीज आ रही हैं। ऑल्दो आप इसका नाम भी चेंज कर सकते हो लाइक टाइल, ठीक है, या फिर आप अपने कलेक्शंस को भी अपडेट कर सकते हो, लाइक मैंने यहाँ पर कर दिया हाई, है ना। तो इस तरीके से ये बहुत इंपॉर्टेंट है हाइड करना कैमरे में, आगे सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर आउटलाइनर का यूज होता है दो तरीके से, जितनी भी ऑब्जेक्ट्स है उन सबकी कॉपीज दिखाता है, आप इसको इंडिविजुअली बनाते हो और उसकी सारी चीजें आती हैं। ग्रुपिंग्स और बाकी सब चीजें कैसे कैसे करनी है आगे आप समझते जाएंगे। बिटवीन यहाँ पर इसका एक मेजर जो काम होता है वो ऑब्जेक्ट्स को ऑर्गेनाइज वे में लाना, ये हमारा मेजर काम रहता है। बात करते हैं यहाँ पर कैमरे व्यू के बारे में। तो ये जो हमारा कैमरा है जिसके बारे में मैंने आपको बताया कॉल्ड, आप यहाँ पर इसी पर फोकस करने के लिए क्या करोगे, फुल स्टॉप, ठीक है, तब आप इसी पे फोकस कर पाते हैं। अभी देखो यहाँ पर मैं इसको ऐसा क्लिक किया ना तो मेरा ये व्यू आ रहा है, मतलब जो भी इसके अंदर से मेरे को दिखेगा। एक बार F12 करके मैं रेंडर करता हूँ, ये देखो व्यू फिलहाल कुछ इस तरीके का है। तो क्यों ना हम इसको थोड़ा सा छोटा कर लें, तो या मैंने इसको किया छोटा। अब यहाँ पर वापस से F12 press करता हूँ, ये देखिए व्यू कुछ इस तरीके का है, है ना। तो यहाँ पर आपको कैमरे के कुछ शॉर्टकट्स बताता हूँ। जैसे कैमरे में आपको क्या रेंडर में दिखेगा, तो उसके लिए आप सिंपली इसके तीन तरीके हैं, वैसे तीनों बता देता हूँ।
आप जीरो प्रेस करना तो देखो आपको जो दिख रहा था रेंडर में वही यहाँ पर विजिबल है ना। उसके साथ साथ आप वापस से जीरो करोगे तो नॉर्मल व्यू पे आ जाते हो। उसके बाद यहाँ पर भी एक ऑप्शन है आपके पास टॉगल स्क्रीन पर ही, आप इस पे भी क्लिक करके वापस से आ सकते हैं एंड वापस बाहर जाने के लिए उसी पे क्लिक करोगे। एक और तरीका है व्यू में जाकर, व्यू पोर्ट में जाकर और यहाँ पर भी कैमरा प्रेस कर सकते हो, जिससे आपका कुछ इस तरीके से विजिबल हो जाता है। बिटवीन आज के इस लेक्चर में इतना काफी होगा, आपका मैंने ओवरऑल दोस्ती करवा दिया है ब्लेंडर सॉफ्टवेयर के साथ। यस, वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक, अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक यानी कमेंट जरूर करना। चैनल पर नए हो तो ये सब्सक्राइब, और वीडियो पसंद आया और आगे की वीडियोस देखना चाहते हो तो बेल आइकन को भी जरूर दबा देना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this video. Good bye.